नमस्कार दोस्तों, आपके बीच एक बार फिर हाजिर हूं एक नए सेशन के साथ। आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी साहित्य के इतिहास में साहित्य इतिहास की लेखन परंपरा। इस कक्षा में साहित्य इतिहास की लेखन परंपरा से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनको समाहित किया गया है। तो स्टार्ट करते हैं साथियों आज की क्लास हिंदी साहित्य का इतिहास। हिंदी साहित्य का इतिहास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। सन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में वास्तविक हिंदी की शुरुआत होती है, लेकिन लगभग 900 वर्षों तक उसके इतिहास का कोई प्रणयन नहीं हुआ। और फ्रेंच, इसके बाद फ्रेंच विद्वान गार्सा दा तासी भारत आए और उन्होंने भारत के पुस्तकालयों में हिंदी साहित्य इतिहास खोजना चाहा, लेकिन उनको निराशा ही हाथ लगी, लेकिन उनको निराशा ही हाथ लगी। अंत, अंततः इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि मैं भारत में रहकर ही यहाँ का समृद्ध इतिहास का इतिहास लिखूंगा। तो सबसे पहले हम इतिहास की शुरुआत किसने की थी, वो थे गार्सा दा तासी। तो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले अठारह सौ उनचालीस में स्टार्ट किया, वो थे गार्सा दा तासी। तो ये जितने भी मैंने लाइन वन लाइनर यहाँ पे रखे हैं, तो ये परीक्षा में कहीं ना कहीं कभी ना कभी आए हुए क्वेश्चन हैं, तो इनको हम देखेंगे। पहले है हिंदी साहित्य लेखन का प्रथम प्रयास, प्रथम प्रयास फ्रेंच विद्वान, तो ये कहाँ के विद्वान थे? फ्रेंच विद्वान गार्सा दा तासी ने किया। किसने किया? गार्सा दा तासी ने किया। अब गार्सा दा तासी ने कौन सा इतिहास लिखा? उसका नाम था इस्तवार दला लित्योतर एंदोई ए हिंदुस्तानी। उनका जो पहला संस्करण है, उनका पहला संस्करण है उसके दो भाग थे, एक तो अठारह सौ उनचालीस में और दूसरा जो उसी में था वो अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में वर्णानुक्रम, वर्णानुक्रम पद्धति के अनुसार लिखा गया। किसके अनुसार लिखा गया? वर्णानुक्रम पद्धति के अनुसार। ये क्वेश्चन भी बनता है किस पद्धति में लिखा गया, तो वर्णानुक्रम पद्धति में। और ये भी बनता है कि पहला संस्करण कितने भागों में प्रकाशित हुआ, वहां सन भी पूछ लेते हैं। और दूसरा जो संस्करण था वो अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया कि दूसरा संस्करण कब प्रकाशित हुआ, तो अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, ये ध्यान रखना है। इसके बाद इसकी भाषा क्या थी? ये ग्रंथ जो लिखा गया इसकी भाषा थी वो थी फ्रेंच, और इसमें कवियों की जो संख्या थी वो लगभग सात सौ अड़तीस कवि इसमें मिलते हैं। अब आगे अठारह सौ उनचालीस के बाद हम चलते हैं अठारह सौ तिरासी में, और अठारह सौ तिरासी में शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज लिखा। शिव सिंह सेंगर ने क्या लिखा? शिव सिंह सरोज लिखा। अब, अब ये क्वेश्चन भी कई बार आया है कि हिंदी में लिखा हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास ग्रंथ कौन सा है, तो कौन सा है? शिव सिंह सरोज। इसकी भाषा थी वो थी दोस्तों हिंदी, और इनमें कवि थे वो लगभग एक हजार के करीब माने जाते हैं।
इसके बाद 1888 में ग्रियर्सन, 1888 में ग्रियर्सन ने कौन सा लिखा? The modern vernacular literature of literature of Hindustan, ये लिखा। और ये प्रकाशित कब हुआ और कहाँ हुआ? तो ये Asiatic society of Bengal, Bengal की पत्रिका के विशेषांक के रूप में निकलने वाला हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ है। तो किस पत्रिका में निकला, ये क्वेश्चन पूछा गया है साथियों। तो किस पत्रिका में निकला? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका में। इसके बाद सर्वप्रथम इसमें काल विभाजन भी देखने को मिला, वह नामांकन का प्रयास भी किया गया। इन इस ग्रंथ की भाषा थी वो थी अंग्रेजी, और इसमें कवि लगभग उन, अ, नौ सौ बावन माने गए हैं। इसके बाद का इतिहास है वो 1913 में देखने को मिला, और वो था मिश्र बंधु ने लिखा, मिश्र बंधु ने लिखा मिश्र बंधु विनोद। उस मिश्र बंधु ने कौन सा लिखा? मिश्र बंधु विनोद। और इसके तीन प्रकाशन हुए। तो प्रथम तीन प्रकाशन है, ये परीक्षा में आया है कि प्रथम जो तीन भाग हैं, तीन भाग का प्रकाशन है वो हुआ 1913 में। प्रथम तीन भाग है उनका प्रकाशन कब हुआ? 1913 में। तथा चौथा जो भाग है उसका प्रकाशन वर्ष था वो था 1934 ईस्वी में। तो ये अपने को ध्यान रखना है यहाँ पे कि प्रथम तीन भाग का प्रकाशन है वो तो 1913 में हुआ, और चौथा भाग है उसका प्रकाशन वर्ष है वो 1934 ईस्वी है। आगे देखें, ये क्वेश्चन भी कई बार आया, इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लेते हैं, नहीं है। तो यहाँ पे ये तीन भाई थे, सुखदेव बिहारी, श्याम बिहारी और गणेश बिहारी मिश्र। सुख श्याम मिश्र, इसको ऐसे याद कर सकते हैं, सुख श्याम मिश्र, सुख श्याम सुख श्याम गणेश मिश्र, सुख श्याम गणेश मिश्र। तो सुख माने सुखदेव और श्याम माने श्याम बिहारी और गणेश गणेश बिहारी मिश्र। तो कई बार क्वेश्चन क्या आता है कि इनमें कौन सा नहीं है, कौन से मिश्र बंधु नहीं है, तो कौन सा नहीं है वो कोई भी नाम आ जाएगा उसमें, लेकिन अपने को तीन याद रखने हैं, ठीक है। आगे इसकी जो भाषा थी वो भाषा थी हिंदी, इस इसकी भाषा थी हिंदी, और इसमें कवियों की जो संख्या है वो लगभग 5000 थी। कितनी थी? 5000 थी। और एक डेफिनेशन आती है जो वेरी इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में कई बार पूछी गई है कि कवियों के परिचयात्मक वर्णन मैंने मिश्र बंधु से लिए। ये किसने कहा? ये रामचंद्र शुक्ल, ये रामचंद्र शुक्ल ने बताया कि मैंने कवियों के जो परिचयात्मक वर्णन जो हैं वो मैंने मिश्र बंधु से लिए हैं। ये डेफिनेशन कई बार आती है, इसको भी ध्यान रखना है साथियों। आगे चलें, फिर 1913 के बाद में 1917 में राम नरेश त्रिपाठी, राम नरेश त्रिपाठी, इन्होंने लिखा कविता कौमुदी, इन्होंने लिखा कविता कौमुदी। और ये क्या था कि 8 भागों में, कितने भागों में ये क्वेश्चन आया हुआ है, कितने भागों में? 8 भागों में। और इसमें ग्राम गीतों का संकलन है, इसमें भाषा का प्रयोग किया गया, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, उर्दू, बांग्ला और ये है संस्कृत। ये क्या है? संस्कृत की कविताओं का संकलन है। इस 8 भागों में जो ग्राम गीत लिखे गए हैं उनमें उर्दू, बांग्ला एवं संस्कृत कविताओं का संकलन किया गया है। अब कब एक इसमें और फैक्ट है, कई बार आया एग्जाम में, ये भी इंपॉर्टेंट है कि कविता कौमुदी में 15,000 से अधिक लोकगीतों का संग्रह देखने को मिलता है। कितने? 15,000 से अधिक लोकगीतों का संग्रह। तो ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे इसको मैंने रखा है। अब आगे चलते हैं उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस में रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल ने लिखा हिंदी साहित्य का इतिहास। रामचंद्र शुक्ल ने लिखा जो हिंदी साहित्य का इतिहास है ये सर्वमान्य वैज्ञानिक इतिहास है, ये सर्वमान्य वैज्ञानिक इतिहास है। इसके बाद इसमें क्या मिलता है अपने को? दोहरा नामांकन करने वाले एकमात्र विद्वान हैं। दोहरा नामांकन का मतलब समझते हैं साथियों कि जैसे आदिकाल, आदिकाल, आदिकाल का नाम इन्होंने दूसरा नाम रख दिया, वो था वीरगाथा काल, वीरगाथा काल। ऐसे ही जो चार रखे थे, पूर्व मध्यकाल है उसको भक्ति काल, उत्तर मध्यकाल है उसको रीति काल, और आधुनिक काल है वो गद्य काल। तो वीरगाथा काल है उसको कौन से संवत से माना जाता है? 1050 से लेकर के 1375 ईस्वी तक, 1375 विक्रम संवत तक, ना कि ईस्वी तक, ये भी ध्यान रखना है। आगे देखें, इस ग्रंथ की भाषा थी वो थी हिंदी, और कवियों की जो संख्या थी वो लगभग 1000 के करीब थी। अब इसमें भी एक इसका कोटेशन है रामचंद्र जी शुक्ल का, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया, इसलिए यहाँ पे रखा है इसको। साहित्य जनता का चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है, ये किसने कहा? तो ये कहा रामचंद्र शुक्ल ने। साहित्य जनता का चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है, ये कथन किसका है? तो ये है रामचंद्र शुक्ल का। आगे देखें, अब इसके बाद 1938 में जो प्रयास किया वो थे रामकुमार वर्मा।
रामकुमार वर्मा, और उनके ग्रंथ का नाम था हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। इसमें हमें देखने को क्या मिलता है कि इतिहास का इतिवृत्तात्मकता लेखन सबसे, लेखन सबसे प्रथम मिश्र बंधुओं के विनोद में पाया जाता है। ये कथन किसका है? ये कथन किसका है? ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आया हुआ है, ये भी आया हुआ है कि इतिहास का इतिवृत्तात्मकता लेखन सबसे प्रथम मिश्र बंधुओं के विनोद में, आ, मिश्र बंधुओं के विनोद में पाया जाता है। ग्रंथ का नाम क्या है? विनोद में पाया जाता है। ये कथन किसका है? रामकुमार वर्मा का है। इतिवृत्तात्मकता का अर्थ होता है साथियों वर्णात्मक या व्याख्यात्मक। वर्णात्मक, वर्णात्मक या व्याख्यात्मक, वर्णात्मक या व्याख्यात्मक। अब इसके बाद उन्नीस सौ चालीस में, 1940 में हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य की भूमिका, ये था 1940 में प्रथम हिंदी साहित्य की भूमिका, और दूसरा जो था वो हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, ये उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। और तीसरा जो है हिंदी साहित्य का आदिकाल, ये, ये भी उन्नीस सौ बावन में ही प्रकाशित हुआ। तो इसके तीन हो गए हजारी प्रसाद द्विवेदी के। उन्नीस सौ चालीस में हिंदी साहित्य की भूमिका, दूसरा हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास उन्नीस सौ बावन में, और तीसरा हिंदी साहित्य का आदिकाल, ये भी उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। इनका एक कोटेशन है, इनकी जो एक परिभाषा है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी गई है। मैं इस्लाम के महत्व को भूल नहीं रहा हूँ, लेकिन जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम ना आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। ये कथन किसका है? तो ये कथन है हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ये कई बार एग्जाम में आया है। आगे देखें, उन्नीस सौ पैंसठ में गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा? गणपति चंद्र गुप्त ने। फिर उन्नीस सौ छियासी में रामस्वरूप चतुर्वेदी ने लिखा हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। तो हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, अ, किसने लिखा? रामस्वरूप चतुर्वेदी ने। और हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा? गणपति चंद्र गुप्त ने। अब कुछ बचे हुए हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, हर एग्जाम में बार-बार आते हैं, पूछे जाते हैं। ऐसे इतिहास ग्रंथ भी यहाँ पे मैंने लिए हैं, तो वो देखें। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा? तो वो थे बच्चन सिंह। याद कैसे कर सकते हैं? दूसरा बच्चा नहीं, दूसरा बच्चा नहीं, बच्चा बच्चन सिंह। तो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा? बच्चन सिंह ने। फिर इसके बाद में है हिंदी साहित्य, हिंदी भाषा का उद्भव व विकास, ये लिखा उदय नारायण तिवारी ने। साथियों इसमें होता क्या है कि एक कंफ्यूजन होता है बच्चों में कि कई बार आ जाता है हिंदी साहित्य का उद्भव व विकास, तो ये तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा, लेकिन यहाँ पे हिंदी भाषा का अगर पूछा जाता है तो आपको उदय नारायण तिवारी करना है। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार एक एग्जामिनर ये क्वेश्चन उठा लेता है। तो उद्भव आएगा यहाँ पे भाषा की जगह, अगर, अ, हिंदी साहित्य आता है का उद्भव विकास तो वहाँ पे हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी, और हिंदी भाषा का उद्भव विकास आएगा तो उदय नारायण तिवारी। इसके बाद है हिंदी साहित्य का अतीत, ये लिखा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। इसके बाद ये भी क्वेश्चन कई बार आया है एग्जाम में, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, तो आधा खिला फूल, तो ये हो गया सुमन। सुमन किसका पर्यायवाची है? फूल का, तो फूल क्या है? आधा खिला, ऐसे याद कर सकते हैं। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसने लिखा? सुमन राज्य ने। इसके बाद हिंदी साहित्य का नया इतिहास, हिंदी साहित्य का नया इतिहास है वो लिखा राम खेलावन पांडे ने। किसने लिखा? राम खेलावन पांडे ने। आगे हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास लिखने वाले थे वो थे नीलाभ। किसने लिखा? नीलाभ ने। इसके बाद हिंदी साहित्य 20वीं शताब्दी, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कई बार एग्जाम में। हिंदी साहित्य 20वीं शताब्दी ये लिखा नंद दुलारे वाजपेयी ने, ये लिखा नंद दुलारे वाजपेयी ने। फिर है साहित्य का इतिहास दर्शन, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है बार बार। साहित्य का इतिहास, इतिहास दर्शन नलिन विलोचन ने, नलिन विलोचन ने। फिर अंत में है वो है हिंदी शब्दानुशासन, ये लिखा किशोरी दास वाजपेयी ने। लेकिन कई बार शब्दानुशासन केवल इतना लिखा हुआ आ जाता है तो वहाँ पे बच्चे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि हिंदी शब्दानुशासन है वो तो लिखा किशोरीदास वाजपेयी ने, और शब्दानुशासन है वो लिखा हेमचंद्र ने। ये इंपॉर्टेंट है और ये दोनों ही चीज़ कई बार पूछी जाती हैं। शब्दानुशासन आए तो हेमचंद्र और हिंदी शब्दानुशासन आए तो किशोरीदास वाजपेयी। तो आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताएं और लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज का सफ़र यहीं तक। जय हिंदी, जय हिंद।